हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो मैं आज आपको BPSC UPDATE देता हूँ, जो भी जानकारियाँ मिली हैं उसके अनुसार। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक्स, नए लोग सब्सक्राइब और बेल का आइकन बटन दबाना ना भूले। तो सबसे महत्वपूर्ण अपडेट बहुत सारे हैं जो कि अभ्यर्थी पूछे हैं, खासकर जो जिन्होंने तिरसठवीं मेंस दिया है या उनके सगी संबंधी हैं, तो आज मैं उनका अपडेट दे रहा हूं। तो तिरसठवीं BPSC mains का रिजल्ट 21 जून तक आने की प्रबल संभावना है, जैसी चर्चाएं हैं, उम्मीद है कि आ जानी चाहिए। तो 21 जून तक संभावना बनी है तिरसठवीं BPSC mains का रिजल्ट जारी होने का। तो ये बड़ी खबर है। और तो दूसरी खबर है, पैंसठवीं बीपीएससी में राजस्व पदाधिकारी, सहकारिता पदाधिकारी का डेढ़ सौ से डेढ़ सौ पद जुड़ सकती है। पदों की संख्या 700 के आसपास होने की संभावना। तो 503 तो आपको पहले ही बताया था कि पूरी लिस्ट, और ये दोनों पद अभी तक आया नहीं है, और भी पद हो सकते हैं, जुड़ सकते हैं, ये नहीं कि इतने जुड़ सकते, क्योंकि आपने चौंसठवीं बीपीएससी में देखा कि दो दो बार है जो कि सीटें बढ़ी हैं, इसलिए सीटें 700 तो निश्चित रूप से होंगी और उससे ज़्यादा भी हो सकती हैं। तो पैंसठवीं बीपीएससी के लिए क्या करना है वो तो मैंने छः सेट है जो कि दिया है, उसको खासकर मैं दस जो है बिहार स्पेशल और दस जो है करंट अफेयर, वो भी आपको पूरा डिस्क्रिप्टिव के साथ समझा रहा हूँ कि किस तरह है जो कि प्रश्न को पढ़ने से ऑब्जेक्टिव खास के याद रहा। ऑब्जेक्टिव का लोग यही समझते हैं कि सेट बनाया और उसको सही हुआ या गलत, लेकिन आप अगर किसी सेट को बनाते हैं और हार्ड क्वेश्चन गलत होता है तो वो बार बार गलतियाँ होता है। इसलिए मैं है जो कि करंट अफेयर से भी ला बताता हूँ बोर्ड पर, तो पूरे विस्तार के साथ कि अगर किसी कारणवश आपको डायरेक्ट याद ना हो तो कम से कम स्टोरी याद आ जाए कि क्या है। जैसे वर्ल्ड हैप्पीनेस जो आज बताया छः सेट में कि भारत का स्थान 140 है, तो निश्चित रूप में मैंने पूरा बताया कि ये जो कि अगले साल एक सौ तैंतीस था, सात स्थान पिछड़ गया, और इसमें जो है कि पहला देश कौन सा है, फिनलैंड। तो इतनी सारी बातें बताने के बाद और लास्ट देश कौन सा है तो दक्षिणी सूडान। तो ये सब बताने का अर्थ ये होता है कि आपको क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। तो इस तरह अगर आप ऑब्जेक्टिव पढ़ें, चाहे वो किसी भी विषय के हों, तो निश्चित रूप से गलत होने की संभावना काफ़ी कम रहती है। तो आप है जो कि हमारे जो सेट है प्रैक्टिस चल रहा है उसको ज़रूर देखें और एक भी सेट को मिस ना करें। इससे क्या होगा कि कम से कम उतने जो क्वेश्चन हैं वो आपको हटते जाएंगे और वो रिजर्व होते जाएंगे। और मैं उसे क्वेश्चन ही बता रहा हूँ जो एकदम ऐसा नहीं कि बहुत आसान है और बहुत टफ भी नहीं है, जो परीक्षा में आने की संभावना उसी को बता रहा हूँ। और ये जो चौंसठवीं BPSC mains टलने के आसार कम है, ये तो आप लोग भी समझ गए होंगे, और एक्सपीरियंस के आधार पर कि बीपीएससी अब मैनेज कर लिया है कोर्ट से लेकर सारे जगहों को। और आज का विरोध भी आप समझ रहे होंगे, मुख्यमंत्री को मिलने का, और मुख्यमंत्री भी आश्वासन दे मिलेंगे भी तो भी उतनी संभावना नहीं के बराबर है, क्योंकि हालाँकि कड़वा सच है, क्योंकि वो पहले भी करते आए हैं। हम लोगों ने छप्पनवीं से उनसठवीं में भी देखा मुख्यमंत्री मिले भी, लेकिन उन्होंने सिर्फ बोला कि मैं प्रयास करूँगा और किया कुछ नहीं। तो इसकी संभावना नगण्य के कोर्ट से तो बिल्कुल आशा नहीं है, क्योंकि वकील भी मुझे भी जैसा सुनने में आया कि उतने अच्छे नहीं हैं और उतने बातों को ढंग से नहीं रख रहे हैं, चाहे उसका कारण जो भी हो। फिर है चौथा है पैंसठवीं बीपीएससी में सिलेबस के बदलाव की संभावना नहीं के बराबर है। ये आपको चौंसठवीं बीपीएससी जो प्री का रिजल्ट है उसमें भी आपको लिख दिया गया था कि पूर्व में उसे, और दूसरी चीज़ बताया भी पहले ही बताया था कि सिलेबस चेंज होता है तो पहले अप्रूवल लिया जाता है कैबिनेट का कि सिलेबस बदलाव हो गया और सिलेबस जारी किया जाता है, लेकिन सिलेबस अभी तक जारी नहीं किया गया। और बीस जून के बाद है जो कि कभी भी है जो कि पैंसठवीं बीपीएससी का विज्ञापन आ जाएगा और जुलाई से आप फॉर्म है जो कि आप भर सकते हैं। और जो बीपीएससी फॉर्म भरने में है कि क्या क्या है जो कि भराता है, तो सबसे पहले आपको जो कि जो सबसे टफ जो होता है आपको मेंस के विषय चूज करने पड़ते हैं। ऑप्शनल एक जो होता है तीन सौ नंबर का, वो बहुत टफ हो जाता है, खासकर नए लड़कों के लिए कि कौन सा विषय चुने, एल एस डब्ल्यू चुने कि, क्योंकि एल एस डब्ल्यू और एंथ्रोपोलॉजी जनरली साइंस आर्ट ग्रेजुएशन में लोग बहुत कम लोग लेते हैं, तो निश्चित रूप से टफ रहता है नए लड़कों के लिए। जो जो उनका ऑनर्स है वही पेपर लेने पर उतनी परेशानी नहीं होती है। और जहाँ तक बात है कि पैंसठवीं बीपीएससी में सिलेबस का बदलाव पे, तो सिलेबस के बदलाव नहीं से बहुत सारे लोग मांग है कि चालीस वर्ष एज किया जाए, क्योंकि बीपीएससी जो कि प्रत्येक वर्ष नहीं लेती है विज्ञापन निकालती है, हालांकि इधर निकालने भी लगी है, तो चालीस तो इसकी संभावना भी लगभग नगण्य के बराबर है, सैंतीस वर्ष ही मैक्सिमम एज रहने की संभावना है। और ई डब्ल्यू एस जो रिजर्वेशन है वो लागू होगा इस बार, क्योंकि बिहार सरकार ने लागू कर दिया है। तो ये जो आपको चार अपडेट मैंने बताया, और और जो सारे अपडेट हैं उसको आप देख सकते हैं, स्क्रीन पर भी है आपको। और जहाँ तक बात है कि छियासठवीं बीपीएससी की, तो छियासठवीं बीपीएससी भी आपको अगले साल है जो कि आएगी। और इसकी भी जो, क्योंकि अब बीपीएससी जो कि कैलेंडर जारी कर दिया है, तो इसी अपडेट के साथ धन्यवाद।